मैं भी नुयक में बैठकर यही सोचती थी कि मेरा खेती से क्या रिष्टा है लेकिन मुझे इंडिया आकर समझ में आया कि पास्ता खाने वाले बड़े आदमी से लेकर चावल खाने वाले गरीब आदमी का इस खेती से रिष्टा है और हम सब ने किसान को बुला ही दिया है ज इसान के बीच एक खुबसूरत रिष्टा है। खेती एक कंडिशनल रूम में बैठ कर कानूनी बिल बनाने जितना आसान नहीं है। खेती धर्थी और इनसान के बीच एक खुबसूरत रिष्टा है। जिसका विज्ञान एक किसान ही समस्ट करें। जो किसान हमारे लिए धर्थी के सीने पर हल चला कर खेती करते हैं। जब वो आत्मा हत्या करते हैं तो कहां होती है हमारी मीडिया। और कहां होते हैं हमारे न्यूस चैनल। कोई किसान अपने बेटे को किसान नहीं बराना चाहता। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो खेती किताबों की इतहास में नजर आएगी। मैं सरकार से गुजारिश करती हूँ कि वो किसान के हिट में काम करें और उन्हें नियाए दिलाएं। दन्यवाद।